आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बॉलीवुड के director Suraj barjatya की मूवीज के बारे में और जानेंगे उनका बजट और बॉक्स ऑफिस कलेक्शन। तो आप लोगों का ज्यादा टाइम ना लेते हुए चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। नंबर एक, Maine Pyar Kiya. रिलीज 19 दिसंबर उन्नीस सौ नवासी। मूवी का बजट है चार करोड़। मूवी ने इंडिया में कलेक्शन किया चौदह दशमलव तीन एक करोड़। मूवी ने दुनिया भर में कमाई की सत्ताईस दशमलव पाँच शून्य करोड़ और यह एक ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर मूवी थी। नंबर दो, hum aapke Hain Kaun. रिलीज पाँच अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे। मूवी का बजट है छह दशमलव दो पाँच करोड़। मूवी ने इंडियन बॉक्स ऑफिस पर कमाई की एक सौ सोलह करोड़। मूवी ने वर्ल्ड वाइड कलेक्शन किया एक सौ सत्ताईस करोड़। इसी के साथ यह एक ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर मूवी थी। नंबर तीन, ham sath sath Hain. रिलीज पाँच नवंबर उन्नीस सौ निन्यानवे। मूवी का बजट था सत्रह करोड़। मूवी ने कलेक्शन किया छियासठ करोड़। मूवी का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन रहा इक्यासी करोड़ और इसी के साथ यह एक ब्लॉकबस्टर मूवी थी। नंबर चार, मैं प्रेम की दीवानी हूँ। रिलीज सत्ताईस जून दो हज़ार। इस मूवी का बजट था इक्कीस करोड़। मूवी ने भारत में कलेक्शन किया सत्रह करोड़। वहीं मूवी का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन रहा अड़तीस करोड़। यह एक फ्लॉप मूवी थी। नंबर पाँच, विवाह। रिलीज दस नवंबर दो हज़ार छह। मूवी का बजट था आठ करोड़। मूवी ने इंडियन बॉक्स ऑफिस पर कमाई की पैंतालीस करोड़। वहीं मूवी का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन रहा उनचास करोड़। इस हिसाब से यह ब्लॉकबस्टर मूवी थी। नंबर छह, एक विवाह ऐसा भी। रिलीज सात नवंबर दो हज़ार आठ। इस मूवी का बजट था तीन दशमलव पाँच शून्य करोड़ और इस मूवी ने इंडियन बॉक्स ऑफिस पर कमाई की दो दशमलव तीन सात करोड़। मूवी का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन रहा दो दशमलव चार आठ करोड़ और यह एक फ्लॉप मूवी थी। नंबर सात, प्रेम रतन धन पायो। रिलीज पंद्रह नवंबर दो हज़ार पंद्रह। मूवी का बजट था एक सौ अस्सी करोड़। मूवी ने इंडिया में कलेक्शन किया दो सौ सड़सठ करोड़। वहीं मूवी ने वर्ल्ड वाइड कलेक्शन किया तीन सौ पैंसठ करोड़। यह एक हिट मूवी थी। नंबर आठ, ऊंचाई। रिलीज ग्यारह नवंबर दो हज़ार बाईस। मूवी का बजट था पैंतालीस करोड़। मूवी ने इंडियन बॉक्स ऑफिस पर कलेक्शन किया तैंतीस करोड़। वहीं मूवी का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन रहा अड़तालीस करोड़। यह एक फ्लॉप मूवी थी।